दैनिक जीवन में पोन आंतरिक परवर्तन की परिगटना से जूड़े कई उधारण हम देखते हैं जैसे की हीरे का चमकना हीरा हमको चमकते हुए नजर आता है लेकिन जब हीरे को साधरन तौर पे हम देखें जब वो कोईले की खान से हमको प्राप्त होता है तो एक सिंपल का चमकता कि जब उसको बहुत तराशा जाता है मतलब उसको खाट काटकर उसकी कई सता बना जाते कैं फिगफलक बना दिया जाते हैं और वो फलक इस प्रकार होते हैं कि जब प्रकाश की किरन उसमें प्रवेश करती है तो अपतन कोड का मान उसकी क्रांतिक electro sound से अधिक हो जाता है और जब अपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक हो जाएगा तो वहां पर होगी पूर्ण आंत्रिक परावर्तन की घटना यानि कि जो प्रकाश किरण हीरे के अंदर प्रवेश कर चुकी है वो उसके अंदर कई फलकों से बार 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 टकराती र टहूँआ नजर आता है मैसे हीरे और वायू के माद्यम के पेर के लिए अब वर्तनांगeremos 2.4 फॉट होता है और हीरे का अपवर्तनांक अधिक हो रहें के कारण इसके लिए क्रांतिक कोण का मान बहुत ही कम होता है लगबग 24.41 डिग्री का क्रांतिक कोण का मान कम होता है इस परिस्थिती में अपतन कोण का मान आसानी से अधिक प्राप्त हो सकता है और यही कारणे की हीरा चमकदार हम को नज़र आता है वैसे ही यदि किसी इप कर के अंदर हम पानी रखें और उसके अंदर von ocurrora का तो वह चमक्र नज़र आता है यहांपर हमने पैर लिये है पानी और वायू हाँ पानी ज़्खन माध्या में और वायू विरल माध्या में जब प्रकाश की किरन पानी से उस वायू के बुल्बुले में टकराती है जल और वायू के बुल्बुले के लिए क्रामति कौन का मान लगभग 48.75 डिगरी होता है जिन जो किरने पानी के अंदर वायू के बुल्बुले में इससे ज् परावर्तन के नियम का पालन करते हुए परावर्तित हो जाती है और हमारे आखों पर पड़ती है तो वो हिस्सा वो सता बुल्बुले का हमको चमकदार नजर आता है वैसे ही यदि हम बीकर के अंदर जिसमें की पानी भरा हुआ एक टेस्ट्यूब डाल दे उस के अंदर की वाई हो तो जब जल से प्रकाश की किरण उस खाली टेस्ट्यूब के हिस्से पर पड़ेगी तो वहां पर यदि उन किरणों के लिए अपतन कोंड का मान 48.75 डिग्री से अधिक होगा तो वहां पर भी प्रकाश की किरण परावर्तन के नियम का पालन करते हुए परावर्तित हो जाएंगी और वो हिस्सा टेस्ट्यूब का बिलकुल चमकदार नजर आएगा ऐसे ही यदि कोई गेंद को हम काजल से पोत दे और उसके बाद उसको पानी में डुबा दे जब काजल से पोतेंगे तो गेंद बिलकुल काली नजर आएगी लेकिन जैसे उसको पानी में डुबा देते हैं तो काजल पूती हुई गेंद चांदी की तरह चमकने लगती है यह को चमतकार नहीं है बलकि यहां पर भी पॉण्र आंתरिक परावर्तन के घटना ही है जब हम कि गेंद को काजल से पोत देते हैं तो वहां पर गेंद और काजल की बीच में आ ज और यहां पर भी जब प्रकाश की किरण 48.75 डिग्री से अधिक अपतन कौन में पड़ेगी तो वो परावर्तन के नियम का पालन करते हुए वापिस मोड़ जाएगी यहां पर होगी पूर्णांत्रिक परावर्तन की घटना और वो काजल पुती हुई गेंध ऐसा प्रतीत करे है कि आइने में भी ऐसा ही होता है जो लौटी हुई किरण रहती है जिस सता से वहाँ वो सता बिल्कुल हमको चमकदार चमकीली नजर आती है जैसे कि वहार पर चांडी रखा हो कि अग इसी प्रकार यह जी किसी ग्लास में हमने सिक्का डाला वह फ्क्राश का अपुंदा Samją हम यह भी जानते हैं कि इस पानी से भरे हुए ग्लास में जो सिक्का है थोड़ा सा उपर की और हमको नज़र आता है क्योंकि यहाँ पर प्रकाश का अपवर्तन होता है लेकिन जब हम ग्लास को थोड़ा सा तेड़ा कर दें तिर्शा कर दें इस कंडिशन में भी हम देख रहे हैं कि जो दो माध्यम का पेर है वो है जल और वायू अब जो किरने इस सिक्के से पानी के अंदर 48.75 डिग्री से अधिक कोण में आएगी वो जल से बाहर नहीं निकल पाएगी बलकि वो मोड जाएगी जल के अंदर और हमारी आँखों पर प यहां हमको सिक्का हवा में लटकता हुआ नजर आ रहा है यहां पर पूर्ण आंत्रिक परावर्तन की घटना के कारण सिक्का ही नहीं एक जहाज भी हमको उपर लटका हुआ नजर आता है और यह घटना कहलाती है मरीची का और यह घटना होती है ठंडे प्रदेशों में जह बहुत ठंड रहती है समुधिर के किनारे वहां हम देखते हैं कि समुधिर की किनारे की जो ह्वा हैёл वह सघन हो जाती है कि जैसे जैसे ओपर कियोफ बढ़ें तो वायू की परत विरल होती जाती है मान लिजे कोई चटान है जिसके इस पार एक जहाज हो और जिसके दूसरी और एक व्यक्ति खड़ा हो चटान के कारण हम यह सोचेंगे कि व्यक्ति जहाज को नहीं देख पाएगा लेकिन यहां पर होता है एक magic या बोल सकते हैं प्रकाश की घटना जो प्रकाश किरणे इस जहाज से आगे की और बढ़ रहे हैं यह सघन माध्यम से विरल माध्यम की और प्रवेश कर रहे हैं और जब सघन से विरल में प्रवेश करेंगी तो यह अभिलंब से दूर जुकती जाएंगी दूर जुकते जुकते एक ऐसी स्थिती आएगी जहाँ पर इस आपतन कोण का मान क्रामति कोण से अधिक हो जाएगा उस कंडिशन में प्रकाश की किरण बिलकुल परवर्तन के नियम का पालन करती हुए उसी माध्यम में यानि की सघन वायू की परतों में वापिस आ जाए हैं मतलब यह जहाज का प्रतिवेम इस वेक्ति को ऊपर की और नजर आएगा यह कुल मिला के हम कहें तो यह जहाज उस वेक्ति को हवा में उल्टा लटका हुआ नजर आता है और यह जादू है पौन आंत्रिक परावर्तन का इसी प्रकार पौन आंत्रिक परावर्तन की प्रतीब में देखने को मिलती है। जिसे अम मरी dughyka के नाम से जानते हैं जिसक्शा मिराज 와서 एफेक्ट हैं। दूर से प्यास वेक्ती को रह शुचान में पाणी नज़ाता चाहिए तो से पानी नजर नहीं आता उसे पॉधों का येपंड़ की नाम से पीड़ के अम अंदाजा लगाते हैं शायद पानी भी हो सकता है और उसका प्रतिभईम याधि up नज़र आता है तो निश्चित रुप से वह वेक्ति में हैं वो गर्म हो जाती है और गर्म हवा उपर की ओर उठने लगती है जिसके कारण नीचे की जो वायू की परत है उसका घंत्व कम हो जाता है यानि कि वो वायू की परते विरल हो जाती है और उपर की वायू की परते सखन हो जाती है अब पेड़ से जो प्रकाश किरण आ वो सघन से विरल माद्य में प्रवेश कर रही है और जब सघन से विरल माद्य में प्रवेश करेगी तो वो धीरे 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 अभिलम से दूर जुकती जाएंगे और एक ऐसी कंडिशन आ जाएगी जहां अपतन कौन का मान क्रामति कौन से अधिक हो जाएगा उस कंडिशन मे होगा पौन आंत्रिक परावर्तन और ये किरण परावर्तन के नियम का पालन करते हुए उस व्यक्ति के आखों में पहुच जाएंगी अब इस व्यक्ति को ऐसा प्रतीत होगा जैसे कि ये किरणे इस पेड़ से नहीं बलकि इस जगे से आ थी और उसको उस पेड़ का प्रतिविम जेस्ट इस पेड़ की नीचे उल्टा नजर आएगा और वो यह अंदाज लगा लेगा कि वहां पर जरूर कोई तलाब यह पानी है जहां पर पेड़ का प्रतिविम उल्टा उसे नजर आ रहा है जब यह व्यक्ति दौड़ते हुए पास आएगा पानी की तलाश में जो प्रकाश की मूड़ी हुई किरंथी वो उसकी आँखों तक नहीं पहुच पाएगी और यहां पर उसका भ्रम तूट जाएगा और वहां पर केवल एक पेड़ ही नजर आता है तो यह मात्र एक दृष्टी भ्रम है जो की पूर्ण आंत गर्मी की दिनों में इस मरीची का कानभव सड़क पर जरूर करते हैं जब गर्मी की दिनों में बस यह कार से म्यातरा करते हैं और दूर सड़क में देखते हैं तो सड़क हमको चमकीरी नजर आती है ऐसा प्रतीत होता है कि सड़क में पूरा जल भिख रहो पूरा पानी भि ये भी मरीचिका का ही कारण है हमको कहीं दूर से आस्मान की परच्छाई उस सड़क पर नजर आती है और हमको ऐसा लगता है वहाँ पे नीला नीला जल हो पर वास्तव में वो जल नहीं होता बलकि वो मरीचिका है यानि कि पूर्ण आंत्रिक परवर्तन की घटना का उधारण इसी प्रकार जो मचली होती है पानी के अंदर उसका भी द्रिष्टी छेत्र लिमिटेड होता है वो भी एक निष्टिट कोण के संकु के अंदर ही देख पाती है यदि हम पानी और वाईयू के लिए क्रांतिक कोण देखे तो ये 48.75 डिगरी का होता है लगभग 49 डिगरी क हान के चलते हैं तो यदी हम एक मचली ले जो पानी के सता के नीचे है माना कि ये पानी की सता से the height नीचे है तो यहां पर जो किरन्य सतु से सिधे-सिधे आ रही है वो तो मचली की आखों में पढ़ेंगे मतलब आप 49 डिग्रे के आगे की कौन की प्रकाश किरने वापिस परावर्तितों के इस पानी में ही आ जाती है या फिर हम बोल सकते हैं कि मचली जो है तली की चीजों को भी दरपन की तरह देख पाती है कुछ दूर तक क्योंकि यह किरने पूर्ण आंत्रिक परावर्तन के पश्चात मूड कर मचली की आखों में पहुच रही है उपर में यह कितने का देख पाएंगी 49 प्लस 49 मतलब कुल मिला के 98 डिगरी का शंकू जो है उसके चेत्र फल्ट तक यह देख पाती है अब यह कितने चेत्र फल्ट तक देख पाएंगी इसके लिए हम लोग इसकी त्रिज्या निकाल लेते हैं यानि कि यह जो रेखा है सरल रेखा मचली की आख से ओ बिंदू तक का इस रेखा से इस ए बिंदू तक की दूरी की की दूरी हम निकाल लेते हैं और इस त्रिज्या का हम एक सर्कल बनाएंगे यानि कि जो संकू का सर्कल होगा बेस उतने छेत्र फल्ट तक यह मचली देख सकेगी अगर हम इस त्रिभूज को देखें AOB में यहां पर 10 IC ले 49 डिगरी यहां पर इस जल और वायू के लिए क्रांतिक कोण है तो यदि हम 10 IC ले इसका मान होगा लंब बटे आधार यहां लंब है आर और आधार यानि की मचली से इस सता तक की दूरी यह है H तो यह हो जाएगा R अपॉन H जहां से R बराबर होगा H 10 IC इसको हम समीकरण एक दे देते हैं किन्तु हम यह भी जानते हैं म्यू बराबर होता है वन अपॉन साइन आइसी यह फिल लिख सकते हैं साइन आइसी बराबर वन अपॉन म्यू तैन बराबर होता है साइन अपॉन कॉस तो टैन आइसी बराबर हम लिख सकते हैं साइन आइसी अपॉन कॉस आइसी और कॉस को य क्योंकि हम जानते हैं कॉस स्क्वेर ठीटा बराबर स्वान मैनस स्क्वेर ठीटा होता है अब साइन आइसी का मन कितना है वन अपॉन म्यू तो यहा पर मन रख लेने पर हमें प्राप्त होगा वन अपॉन अपॉन रूट अंडर 1-1 अपॉन 1 q2 अब नीचे डिनम नेटर से हम 1 upon mu common ले लेते हैं चुकिया रूट लगा है तो यहां बचेगा 1 upon muस्क्र 2-1 यह1 till यह रूट के लगा है तो यह स्क्वेर के साथ रूट से बाहर स्क्र 2 क्रूट है और यह root से बाहर निकला है तो यह mu square, mu square cancel हो जाएंगे, 1 बचेगा और वैसे ही दूसरे portion में अधिया हम देखें, तो यहाँ पर 1 हो जाएगा 1 upon mu square, इसने जब common लिए हैं, तो हमें प्राप्त हो रहा है 1 upon mu, अब numerator, denominator से 1 upon mu cancel कर देते हैं, तो 10 IC का मान होगा 1 upon root under mu square minus 1, equation 1 को हम देखें, तो r बराबर है h 10 IC, अब 10 IC का मान यहाँ पर लगा देते हैं, तो r बराबर होगा h, 1 upon root under mu square 1, r बराबर h upon root under mu square 1, इतने एरिया के व्रित के अंदर वो देख सकती है, और एक व्रित का एरिया होता है, pi r square, तो हम मचली का द्रिष्टी छेत्र निकालेंगे, pi r square से, तो pi r के जगे लिखेंगे, h upon root under mu square minus 1 का whole square, और मचली का द्रिष्टी छेत्र बन जाएगा, pi h square upon mu square minus 1, यहाँ पे square और root cancel हो गया, तो इस प्रकार यदि मचली को पकड़ना हो, तो इतने एरिया के व्रित से बच कर, यानि कि छुप कर हमको मचली को पकड़ना है, यही कारण है कि जब मचली पकड़ने जाते हैं तो बहुत दूर हम बैट जाते हैं, और सरफ एक रसी या मचली के लिए काटा डाल देते हैं, तब मचली हमको नहीं देख पाती और वो काटे को असानी से खाने आ जाती है, यदि हम झागते हुए मचली को देखें, तो बिल